हेलो गाईज, मेरा नाम है रायान, आज फेलोनी का पार्ट 3 वाला वीडियो है, आज फेलोनी ब्लाक बीस्ट की मैं रेस कराने वाला हूँ, अपनी X01 के साथ, आप लोगों को पता हो गाईज, ये कार बहुत सारी RC कार्स को हरा के यहां तक पहुंची है, आज देखते हैं क्य फेलोनी इसको हरा के king बन पाईगी या फिर नहीं, देखो फेलोनी को इसके side में मैंने रख दिया है, इसका जो spoiler है, X01 की मुकाबले में थोड़ा सा ज्यादा बड़ा है, और फेलोनी की लंबाई भी जो है, X01 से थोड़ी सी ज्यादा बड़ी है, बाकी फेलोनी की height भी दे फेलोनी इसको हरा पाईगी या फिर नहीं, चलोगा इस वीडियो को करते है, ये कार की speed और जादा बड़ानी के लिए, इसकी motor को मैंने recently replace कर दिया है, इसके लिए मेरे को इसके अंदर काफी बड़े सा इसकी battery डालनी पड़ रही है, तो race यहाँ पर start हो चुकिये, clearly आप देख सित्यों, ये कार की speed जादा हो नहीं, कारण ये थोड़ा सा skid हो रही थी पर ये फेलोनी को बहुत कड़ी टकर दे रही थी, फरस राण में, पर यहाँ जादा सित्यों, फेलोनी ब्लाग बिस्क बहुत जादा आगे निकल चुकिये, फरस राण में भी और सेकंड राण में भी, वही दूसरी तरह, डेबलोल टोइस कार को कंट्रूल करना थोड़ा यह कार बहुत जादा फास्ट है, पर इसको समालना बहुत मुश्किल है, बहुत जादा अनस्टेबल होकर यह चलती है, फिर भी तेखो, इसने बहुत जादा कड़ी टकर दी है, ब्लाग बिस्ट फेलोनी को, तो क्लियर लीगा, इस बार बार यहां पर फेलोनी ब्लाग बि तरीके से इसके अंदर सेट हुआ है या फिर नहीं चला के देखते हैं अब इन दोनों के बीच में जो रेस होगी वह काफी पूरी कोशिश कर रही है अब दीरे दीरे करके दोनों के अंदर मैं पूरी कोशिश कर लिए इसको पकड़ने के लिए पर जितनी जादा राउन यहां पर बढ़ते जारे उतनी जादा यहां पर देख सेखते हैं तोनों के बीच में डिस्टेंस बढ़ते जारे हैं यह क्लियरली थर्ड राउन में भी फैलोनी जीच चुकी आप यह फाइनल XRT को हरानी के लिए मैंने फैलोनी को अभी अभी फुल स्पीड पे चला के देखा यार बहुत ही खतरनाक वाली रेस थी 160 की टॉफ स्पीड पे फैलोनी ने XRT को काफी जादा डिस्टेंस से हरा दिया है अब मैदान में आ चुकी है X01 फैलोनी ब्लाक बीस्ट के साथ रेस करने के लिए देखते हैं यह हिस्टोरिक रेस में कॉन जीता है इन दोनों में से चलो गैइस आगर इन दोनों के बीच में कहीं आइखेडंत गया है तो बहुत जाधा डामेज को साथ दॉनों वही बहुत जाधा फाश्ट है तो चल का इजे तो बडी कवर अवाज देखते हैं यहां से कुछ थो आवाज आई ती इसको एक बार बंड कर देता हूमें अरे यार यह देख लो लास्ट टाइम भी यहां से तूट गया था क्रैश हो गई थी इस बार देखो फेलोनी ने भाई इसके वील के ओपर यहां पर जोर की टक्कर मारी है 100 से भी जादा की स्पीड पे थी दोनों कार्स यहां पर यह जो पाट है तो इसकी बील्ड क्यात लगी नहीं तो एक बार इसको यहां से टक्राहा थी पूरी तरीका सामने का वील इसका एक्सवन का पीछे का वील टक्राए था तो इसके अंदर से मेर को नहीं लगता कुछ भी डामेज बगेरा हुआ है क्योंकि यार बहुत ही solid build quality है इसकी तो एक बर इसको चला के देखते हैं इस जो कार है एक दम परफेक्टली काम कर रही है X01 के अंदर एक भी पार्ट टूटता है ना तो पूरी की पूरी कार खोलने पड़ती है आप यहां से इसका suspension आप मैं निकाल के दूसरा वाला suspension आप इसके अंदर लगा दूँगा तो आज है दूसरा दिन इसको मैंने पूरी तरीके से घर ले जाकर repair कर दिया है तो अब इसकी race कराते हैं एक और बार आर्मा फेलोनी के साथ कल फेलोनी को एक्सोवन ने फर्स राउन में हरा दिया था completely आज देखते हैं इसका फेलोनी इसको हरा पाईगी या फिर ने एक्सोवन वाफन से आगे निकल देगी पर इसका बहुत ही पुरी तरीके से आप एक्सिडेंट हो गया है पर लकिली इसके तर कुछ भी नहीं तुटा है थर्ड राउन में क्लियर लिए आप देख से क्यों फेलोनी ने हरा दिया आए एक्सोवन को और फोर्ट राउन में भी हरा के रख दिया पूरी तरीके से एक्सिडेंट होने के बाद एक्सोवन के तर कुछ नो निक्कत आ चुकिए गाइस मैं इसको बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं कर पारा हूँ इसका बार बार एक्सिडेंट हुआ है अभी दो बार देख सकते हो इसके उपर अलग तरीकी के बहुत ही खतरनाक वाले स्क्राचेज भी किर चुके है तो आने वाले दिनों में गाइस मैं एक्सोवन के अंदर जो पार्ट्स है वो चेंज करके कम्प्लीटली मेटल के पार् आफिर नहीं यहां पेफलोनी बहुत ही जादा पावरफुल मेर को लग रही है देखो चुटकी बजाते ही इसमें फोर्स वन कार को पीचेट हेकेल की रख दिया है ओ माई गॉड मेको लगा ता ही इस फोर्स वन इसको थोड़ा सा भी रखेगी बैटरी चेंज करने के पर कितनी जादा खराब हो रखी है अरे बॉट अपर इसके इंसकितनी जादा मिटी निगा रही है इतनी जादा मिटी इंसके इसके इंदर खोगी मैने बिल्कुल भी नहीं की कोई था तो आपके राते है इन तो मैं दोनों को रोख देता हूं यहां पर देखो एक अलगी सीन हो रखा है ओमाई गॉड यह तो बर्न आउट करने लग रही थी यहां पर इसका वील देखो मेरा हाथ जलते जलते रहे गया यार वील गरम हो चुका इसका पूरी तरीके से इस तुरफ भी आप देख सकते हो पर X01 भी कुछ कम है ने गज़ देखो X01 ने इसको पूरी तरीके से रोक लिया था इसके भी विल्स देखो यहां पर थोड़े थोड़े बर्न आउट होने लगे थे तो भाई दोनों के विल्स यहां पर बच गए वानना दोनों के विल्स में भी ब्लास हो जाते ठीक है के गुणा थोड़ा सा इसमोट गया पूरी कोशिश की किया यह दूसरी को खेंचने के लिए पर गारई दोनों कहला है यहां पर देख सिक्यों गर बहुत ज़्यादा ख्राराब हो चुकिय अगर इन दोनों के बीच में इसी तरीके से भाइट करांगा रहाएस पिसी ना कि इन दोनों में से कौन है सबसे जादा ताकत पर क्लियर ली यहां पर देख सिक्ति हो XRT धीरे जीरे करके भारी बढ़ रही है फैलो नी ब्लाइक बीस्ट के उपर और इसने खेंचना चालू कर दिया है फैलो नी को इसके उपर मिट्टी फेकर इसको रोकने की पूरी कोशिश कर रही थी पर XRT है monster गार इसके विल्स काफी जादा चोड़े है इस वज़े से इसको काफी सही तरीके से grip मिल रही है यहां पर देख वार यह कितनी जादा मिट्टी फेकर है एक दूसरे के उपर यहां पर फैलो नी ने तो यहां पर पूरी कोशिश कर ली है इसके उपर मिट्टी फेकर इसको रोकने के लिए यहां पर तो दोनों ने तूफान मचा के रख दिया है पूरी तरीके से पर clearly XRT ने जीत लिया है तो गोफ वार में फैलो नी की हालत देखो काफी जादा बुरी हो चुकी है उसके अंदर हर एक जगा पर सिर्फ मिट्टी मिट्टी नजर आ रही है यहां तक की गई उसके फैंस के अंदर भी बहुत ही खतरनाक वाली मिट्टी घुश सुकी है फिर भी देखो वाईस यह कार इतनी जादा रफ और टफ है कि अभी भी यह प्रोपर तरीके से काम कर रही है XRT के उपर तो जरा भी फरक ही नहीं बड़ा इसके उपर तो मिटी नजर नहीं आ रही है तो वाईस आप मुझे नीचे कमेंट करके बतों आपको Traxxas X01 अच्छी लगी या फिर Arma, Felony, Black Beast अच्छी लगी तो चलो अभी मैं देने वाला हूँ शाउट आउट पहला नाम है समीर, उत्तम, अतुल, कृष्णा, रोहन, आकाश, देव, आयूश, सत्यम, सौम्यदीप तैंक्यू दोस्तों इतने अच्छे कमेंट करने के लिए अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजे, लाइक नीचे कर दीजे, कमेंट, बाई बाई दोस्तों